Hello guys, welcome back to my channel. This is Mansi. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये वाला makeup look जो है Hariyali Teej makeup look. Guys, आप लोग सब जानते हैं कि Hariyali teej आने वाली है। इनफैक्ट मैं थोड़ा लेट हो गई हूँ वीडियो पोस्ट करने में, Hariyali teej कल ही है। तो मैंने इसमें green एंड गोल्डन कलर की साड़ी पहनी है। गोल्डन के इसमें पिंक कलर भी है, ब्लू कलर भी है और इसमें मैंने पूरा ट्रेडिशनल लुक किया है। और ये ज्वेलरी मैंने पहनी है जो मैंने ली है मीशो से। गाइस, अगर आप लोगों को मीशो का हॉल देखना है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं मीशो का हॉल ज़रूर शेयर करूँगी, ज्वेलरी हॉल। और गाइस, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बगल में बेल बटन होगा उसको भी आप प्रेस कर दीजिए, जिससे भी, जिससे कि मेरे जितने भी आपको वीडियोस जो मैं अपलोड करूँगी वो आपसे मिस ना हो। और अगर मेरा वीडियो थोड़ा सा भी आपको अच्छा लगता है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम अपना वीडियो। गाइस, सबसे पहले मैं लिया है गुड वाइब्स का rose hip glow serum. ये इससे हम अपने पूरे फेस पे अच्छे से मसाज कर लेंगे और बहुत ही अच्छा सा डुई फिनिश आता है मेकअप में, इससे बहुत अच्छा ग्लो आता है, बहुत अच्छा सीरम है ये गुड वाइब्स का। नेक्स्ट मैं लूँगी निविया का लिप बाम, इससे अपने लिप्स को मॉइस्चराइज़ कर लूँगी। गाइस, अपने लिप्स को मॉइस्चराइज़ करना ना भूलें। फिर मैं L'Oréal, L'Oréal की brow artist kit लूँगी, जिसमें से मैं लूँगी डार्क ब्राउन शेड। इससे मैं अपनी एक एंगुलर ब्रश की हेल्प से अपनी ब्रोज़ को फिल कर लूँगी अच्छे से। पहले मैं इसको बैक साइड से फिल करूँगी, फिर middle of the brow and then at last front में फिल करूँगी। सबसे पहले ब्रो ही फिल करती हूँ और मैं आई मेकअप करती हूँ। बेस मैं बाद में करूँगी क्योंकि पहले हमने अगर सीरम लगाया है और डायरेक्टली हम उस पर primer, primer नहीं यूज़ कर सकते, बिकॉज उसको सेटल डाउन होने के लिए हमें थोड़ा टाइम देना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हमने अपनी मॉइस्चराइजिंग क्रीम लगाई या हमने अपना कोई भी सीरम लगाया और फिर हमने डायरेक्टली उसके ऊपर primer अप्लाई कर दिया। नहीं गाइस, पहले उसको सेटल होने के लिए हमें थोड़ा टाइम देना पड़ेगा, जिससे वो हमारी स्किन में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। गाइस, यहाँ मैंने आईब्रोज फिल कर ली हैं and with the help of the spoolie मैं इसको जितना भी मेरा प्रोडक्ट है उसको इवन कर लूँगी। जो कहाँ कहीं भी हमारा ज़्यादा हो जाता है, कहीं कम हो जाता है, स्पूली की हेल्प से हम इसको इवन कर लेंगे अच्छे से। और मैंने यहाँ लिया है स्विस ब्यूटी की कवर स्टूडियो कंसीलर पैलेट। मैं एक फ्लैट छोटू से ब्रश के हेल्प से इस कंसीलर से अपनी ब्रोज़ को डिफाइन करूँगी, जिससे भी अगर थोड़ा बहुत इधर उधर हमारा अगर ख़राब भी हो जाता है तो हम उसको फिक्स कर लें ईज़िली। तो बहुत अच्छी शेप आती है इससे ब्रोज़ की। हम पहले नीचे इसको डिफाइन करेंगे, फिर अपर साइड पे इसको डिफाइन करेंगे अच्छे से।
गाइज़ मैंने इसमें फास्ट नहीं किया है, स्लो किया है, जिससे आपको दिख सके कि मैंने किस तरह से अपनी ब्रोज़ को डिफ़ाइन किया है। मैं ऐसे ही दूसरी वाली ब्रो को भी डिफ़ाइन कर लूँगी इसको। गाइज़ फिर उसी ब्रश की हेल्प से मैं अपनी पूरी लिड पर इस कंसीलर को प्लेस कर लूँगी। एक्चुअली मैं अपने आई का बेस बना रही हूँ। हम जितना अच्छा हमारा आई का बेस रहेगा उतना ही हमारा कलर पिगमेंटेड दिखेगा हमारा आई मेकअप। तो मैंने उसी ब्रश की हेल्प से पूरी लिड्स पे अब मैं with the help of the beauty blender इसको ब्लेंड कर लूँगी अच्छे से। गाइस बहुत अच्छी पैलेट है ये स्विस ब्यूटी की, सारे शेड्स आपको इसमें मिल जाएंगे। मतलब आपको एक पैलेट ख़रीदनी है और दैट्स इट. आपको अलग अलग कलर करेक्टर नहीं लेना पड़ेंगे। इसमें ऑरेंज भी है और आपको ग्रीन कलर करेक्टर भी है, इसमें कॉन्टोरिंग के लिए भी है, आपको सारे आपको शेड्स मिल जाएंगे इस पैलेट में। बहुत अच्छी पैलेट है ये। गाइस नेक्स्ट लूँगी मैं मेबलिन फिट मी का कॉम्पैक्ट। इससे मैं अपने आई बेस को सेट कर लूँगी इसको, क्योंकि अगर हम अपने आई बेस को अगर सेट नहीं करते हैं तो बहुत जल्दी क्रीज लाइन पड़ जाती है। अगर क्रीज लाइन नहीं चाहिए, जल्दी से ईजिली ना पड़े, तो हम अपने बेस को सबसे पहले सेट कर लेंगे। अब मैंने लिया है ब्यूटी ग्लेज कलर पैलेट से एक लाइट पिंक शेड, जिसको मैं आउटर वी से इनर वी की साइड अपनी क्रीज लाइन पर ब्लेंड करूँगी अच्छे से with the help of the fluffy brush. ये एक फ्लफ़ी ब्रश रहता है, आई शेडो ब्लेंडिंग ब्रश होता है जिसे बोलते हैं। मैं इसे अच्छे से अपनी क्रीज पर बिल्डअप कर लूँगी, ब्लेंड कर लूँगी अच्छे से। फिर मैं उसी पैलेट से थोड़ा सा डार्क पिंक शेड लूँगी और अपनी उसी शेड के ऊपर ब्लेंड करूँगी, थोड़ा इंटेंसिफाई करूँगी अपनी क्रीज लाइन को। आप देख सकते हैं मैंने उस क्रीज लाइन को थोड़ा इंटेंसिफाई किया है। नेक्स्ट मैं कलर नेक्स्ट मैंने उसी स्विस ब्यूटी की कलर सॉरी कंसीलर पैलेट से सेम कंसीलर लिया है। इससे मैंने थोड़ा सा कट क्रीज ड्रॉ करने का ट्राई किया है गाइस फर्स्ट टाइम। मैं इसे अपनी कट क्रीज ड्रॉ कर लूँगी। इस तरह से उसी फ्लैट ब्रश की हेल्प से मैं अपनी कट क्रीज ड्रॉ करूँगी। फिर मैं एक ब्रश की हेल्प से इसको सेट कर लूँगी विद द कॉम्पैक्ट, जिससे वो मेरा बेस सेट हो जाए।
फिर मैं L.A. Colors की पैलेट से, आई शेडो पैलेट से एक गोल्डन शिमर शेड लेके अपनी उसी जो मैंने कट क्रीज ड्रॉ करी है उस पर मैं प्लेस कर दूँगी। गोल्डन शेड है ये, इसको अच्छे से प्लेस करके इसको ब्लेंड कर दूँगी। गाइस मेरी एक्चुअली मेरी साड़ी पूरी green है, बट उसमें मेरा pink blue and golden colour है, तो मैंने कंट्रास्ट में इसका आई मेकअप किया है। मैंने पिंक आई मेकअप किया है, pink and golden. Guys next लूँगी मैं Lakme एब्सोल्यूट का ब्लर perfect primer. Guys बहुत अच्छा primer है, बहुत अच्छा primer है। मैं अभी कलर बार का यूज़ करती थी, लेकिन जब मैंने ये यूज़ करना स्टार्ट किया, बहुत सुना था इस primer के बारे में, लेकिन तब से मेरा one of the favourite primer है ये मेरा। मतलब इसमें हल्का सा टिंट है, ये आपके ना ये कहते हैं ना डार्क स्पॉट्स को भी हाइड कर देता है, इसकी कवरेज देता है। मतलब आपको है ना कंसीलर की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ये यूज़ कर रहे हैं, आप फाउंडेशन यूज़ कर रहे हैं तो आपको कंसीलर, और गाइस मैंने इसमें कंसीलर यूज़ ही नहीं किया है इस मेकअप में। गाइस नेक्स्ट लिया है मैंने <clears throat> मेबलिन फिट मी का फाउंडेशन, जो कि है 128 वार्म न्यूड। मैं पहले अपनी फिंगर टिप्स की हेल्प से डॉट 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 करके अपने पूरे फेस पे स्प्रेड कर लूँगी, प्लेस कर लूँगी फेस एंड नेक दोनों पे। Guys with the help of the beauty blender मैं पूरे अपने फाउंडेशन को डैब डैब करके अच्छे से इसको ब्लेंड कर लूँगी। गाइस देखिए कितनी अच्छी कवरेज है, मुझे कंसीलर की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। आप देख सकते हैं कि मैंने जो लैक्मे का primer लिया, उसके बाद मैंने अपना मेबलिन फिट मी का मैंने इसमें फाउंडेशन लिया है, तो मुझे इसमें कंसीलर की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। बहुत अच्छी कवरेज है गाइस। जो बिगनर्स हैं उनके लिए फाउंडेशन बहुत अच्छा है, बहुत ईजिली ब्लेंड हो जाता है, बहुत ज़्यादा आपको मेहनत नहीं करनी है कि आपको ब्लेंड करते ही रहना है। बहुत ईजिली विद इन 2 मिनट्स आपका पूरा फाउंडेशन फेस का नेक का ईजिली ब्लेंड हो जाएगा with the help of the beauty. और हाँ, ब्यूटी ब्लेंडर हमेशा डैम्प होना चाहिए, मतलब हमें 5 टू 10 मिनट्स इसको पानी में सोक करके रखना है, फिर उसका एक्सेस वाटर पूरा स्क्वीज़ आउट कर लेना है, बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। फिर उस ब्यूटी ब्लेंडर से हम इसको ब्लेंड करेंगे। फिर मैं अपने पूरे बेस को सेट कर लूँगी with the help of the compact. पूरे बेस को मैं इसको अच्छे से सेट कर लूँगी, क्योंकि हमारा जिससे हमारा मेकअप लॉन्ग लास्टिंग रहे। गाइस फिर मैं उसी स्विस ब्यूटी की कंसीलर पैलेट से कॉन्टोरिंग कलर लेके कॉन्टोर करूँगी।
ये थोड़ा सा एंगुलर ब्रश है, फ्लफ़ी है और एंगुलर है, ये कंटूरिंग के लिए होता है। मैं दोनों साइड अपनी चीक्स पे कंटूरिंग कर लूँगी, अपनी फोरहेड पे भी करूँगी और अपने चिन एरिया पे भी करूँगी। मैंने बहुत लाइट कंटूरिंग की है। उसी ब्रश की हेल्प से मैं नोज़ की भी कंटूरिंग कर लूँगी। मुझे छोटा ब्रश मिल नहीं रहा था, इसलिए मैंने उसी ब्रश से कर ली गाइस, बट फाइनली मेरी कंटूरिंग हो गई थी उससे। गाइस मैंने फोरहेड की contouring and plus chin area की कंटूरिंग। गाइस कंटूरिंग हमारे फेस के लिए, मेकअप के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। ये हमारे फेस को डिफाइन करती है। मतलब अगर किसी का ओवल शेप में है या राउंड शेप में फेस है तो उसको स्लिम दिखाती है, शेडो क्रिएट कर देता है एक। गाइस नेक्स्ट मैंने लिया L.A. Colors की पैलेट से ब्लश, जो है पीच कलर में। मैंने बहुत ही लाइट ब्लश लिया है, आप देख रहे होंगे। वैसे मुझे तो काफ़ी हद तक पिगमेंटेड दिख रहा था, बट पता नहीं क्यों मोबाइल में नहीं दिख रहा था, स्क्रीन पे नहीं आ रहा है वो, क्योंकि स्क्रीन पे जब आया तब थोड़ा मैंने ज़्यादा उसको लगाया, बट नेचुरली अगर आप देखो तो बहुत अच्छा पिगमेंटेशन है इस पैलेट का। मैंने ब्लश लगा लिया है अपनी एप्पल ऑफ द चीक्स पे, नोज़ पे एंड थोड़ा सा चिन पे। फिर उसी पैलेट से मैं ये क्या लूँगी, सॉरी हाइलाइटर लूँगी, और मैंने अपनी जितने भी हाईएस्ट पॉइंट्स हैं चीक बोन्स पे इसको हाइलाइटर को अप्लाई कर लिया है। देख सकते हैं मेरे चीक्स कितने ग्लो कर रहे हैं। अब मैं इसको ब्रिज ऑफ द नोज़ पे लगाऊंगी। थोड़ी नाक भी तो चमकनी चाहिए ना। फोरहेड पे लगाऊंगी, चिन एरिया पे लगाऊंगी एंड क्यूपिड्स बो को जितने भी हाई पॉइंट्स हैं उस पर सब पे मैं हाइलाइटर लगाऊंगी। जहां हमारी फेस पे लाइट पड़ती है, रिफ्लेक्ट होती है, तो हमारा फेस अलग ही शाइन करता है। गाइस फिर मैं ब्यूटी ग्लेज की Colorboard की ब्यूटी ग्लेज पैलेट से ग्रीन कलर लूँगी, जो अपनी लोअर लैश लाइन पे मैं थोड़ा स्मजर ब्रश जो होता है ना उसे स्मज कर लूँगी, क्योंकि मेरी साड़ी ग्रीन है तो मैंने थोड़ा सा ग्रीन कलर लेके लोअर वाटर लाइन पे, सॉरी लोअर लैश लाइन पे स्मज किया है इसको। गाइस मैं एक वेगा का कर्लर लूँगी, आईलैश कर्लर से अपनी आईलैश कर्ल कर लूँगी अच्छे से। फिर मैंने लिया है मेबलिन का हाइपर कर्ल मस्कारा, बहुत अच्छा मस्कारा है, वॉल्यूमिनस है। अगर आप अच्छे से इसके टू टू थ्री कोट्स अगर कर लेते हैं तो आपको फॉल्सीज की भी ज़रूरत नहीं है।
बहुत अच्छी वॉल्यूम देता है, बहुत अच्छे से। इसको मैं लोअर लैशेस पे भी अप्लाई कर लूँगी, upper lash line, sorry upper lashes and lower lashes दोनों पे अप्लाई कर लूँगी। गाइस अब मैं लगा लूँगी अपनी फॉल्सीज। फिर मैंने लिया है काजल जो है ब्यूटी वोक का। मैंने आईलाइनर भी अप्लाई कर लिया है, मैं काजल अप्लाई कर लूँगी। गाइस एट लास्ट मैं लूँगी Faces Canada का अल्टीमेट प्रो makeup fixer. इससे मैं अपना मेकअप फिक्स करूँगी। मक्खी आ गई पता नहीं कहाँ से। गाइस अब मैंने ली है स्विस ब्यूटी की lip satin matte in the shade 205 lush pink. मैं पहले इसको आप एक्चुअली मैंने ना मुझे थोड़ा सा डार्क लग रहा था तो मैंने इसमें दो शेड मिक्स। गाइस ये स्विस ब्यूटी की लिप सैटिन मैट है 205 लश पिंक और इसमें मैंने दो लिप कलर का कॉम्बिनेशन किया है। दूसरा मैंने लिया है नायका का pout perfect smell the roses in the shade 16। ये बहुत ही न्यूड कलर है तो मैंने इसको ओम्ब्रे लिप्स क्रिएट करने की ट्राई किया था। तो गाइस ये मेरा फाइनल लुक। तो ये लुक आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए।